हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं राज चल रहा है सोजो तुखन अधिकारी दौलत राम चौदरी ने बताया कि कुवे की मरमत के समय मलबे के साथ गिरे लोहे की 14 प्लेटे वह अडान को बाहर निकाल दिया गया है मगर अभी भी बड़े-बड़े प्धर कुवे के अंदर से निकाल रहे हैं इसका अंदाजा नहीं लगाया जा सकता 140 फीट कुवे की खुदाई हो चुकी है कुवे के अंदर जो पानी आने के होल थे उसको लकड़ी की गिठी लगाकर बंद करने की कोशिश की मगर पानी की आवक तेस होनी की वज़ा से कुवे में पानी ज़ादा आ रहा है इसलिए दो मोटर लगा कर पानी को बहार निकालना जा रहा है उसके बाद में बड़े बड़े पथर निकाले जा रहे है वहीं उन्होंने कहा कि संभावना जिताई जा रही है कि रेस्क्यू में जल्दी मलबे के नीचे दबे हुए नरेंडर के शब को निकालने की सफलता मिलेगी मौके पर सेना के मेजर मनीश, सोज़त उपकर्ण अधिकारी दौलत राम चौधरी, डिवा एस पी डॉक्टर हीमन कुमार जाकर, सोज़त रोर धाना अधिकारी उर्चार राम, बगडी नगर थाना अधिकारी बाबुलाल जांगेड, मारवार जुंक्षन तहसील दार रामला मीना सहित सेना के 27 जवान, आरेसी के जवान, पुलिस कर्मियों के जवान मौके पर मौझूद है अपेक्षा करते हैं, जल्दी ही रिक्वर करने में कामयाब होंगे जागरुक टिवी की सोज़त से बाबुलाल पवार के रिपॉर्ट